दोस्तों स्भागत आपका इपारफिर से इस फिलतार नमी के ओपर मेरा नाम है राकेश और काप सारी जानकारे यहाँ पर देने वालीं वाला वर यह अंपर डिस्प्लेय के एक हॉल में होने वालई है यानि इन डिस्प्लेय कैमरा आप इसे बोल सकते हैं, इसके बारे में मैंने एक साल पहले बता दिया था, इसके ओपर काफी सारे गलत कॉमेंट मुझे मिले थे, कि ऐसा हो ही नहीं सकता, लेकिन आप जो है मेरी बात या बरसच हो रही है, तो यह दरसल है क्या चीज़ डिस्प्ले के अंदर होल करने की बात जो ह हो आपर तो डिस्प्ले दिखाई नहीं देगी आपको, लेकिन यह महज एक स्टार्टिंग है, उस जगह से डिस्प्ले के पिक्सल बगेरा हटा कर जो डिस्प्ले का कलास है, उसके यहां पर फ्री कर दिया जाएगा, यह के होल के टाइप है, उसमें कोई होल यानि छेद न स्मार्टफोन यह पर लोंज कर रहा है, और नंसकी उन्दर आपको लगबस सब कुछ यहां पर मिल जायेगा, डिस्प्ले तो यहां पर k bubble फुल हो ही गई, इसके ऑंदर कमाल पे टेक्नलोजी हां पर निकलत के ऐ्या है, आप सोच भी नहीं सकते हैं इन डिस्प्ले, फिंगर्पिट नी सेंसर आपने देख लिया, इन डिस्प्ले कैमरा भी जो निकल के आने वाला, लेकिन फिसर के अंदर तो टेगनलोजी निकल के आए, इन डिस्प्ले कैमरा के अंदर, उसके अंदर तो सामने जो है, आपको सिर्फ डिस्प्ले ही दिखेगी तो यह थी Samsung Galaxy A8s के बारे में camera की जानकारी जो की selfie camera होने वाला है डिस्प्ले की खोल में होने वाला है और भी कुछ है इसके अंदर जो RAM वगेरा वो 46 और 8GB के अंदर आपको यहांपर मिल जगती है साथ ही इसमें जो gaming performance है वो यहांपर boost मिल जगता है क्योंकि Samsung जो है gaming smartphone के उपर भी काम कर रहा तो हो जगता है वही वाला यह हो अभी company जो है तो सही सही यहांपर जानकारी तो नहीं देती हैं लेकिन फिर भी कुसी आइडिया यहांपर लगाए जाते हैं पिछले है बार जो है smartphone हो सकता है यह थी दोस्तों Samsung Galaxy A8s के बारे में मेरी कुछ opinions आशा करता हूं आपको पसंद आई होंगे नीचे comment करके बताएं जरूर लाइक करते वीडियो को share करते अगर आपने वी तक सब्सक्राइब नहीं किया है अब आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब शरूर कर ले नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम